कि तोड़ी आई नों वारीद ट horrीडक की का फॉल फॉर्म-फॉक्या भूटा जैए तो काम्प्यूटर की फॉल फॉर्म क्या होता है तो कॉंप्यूटर की स्वार्नी से पहले हमें कम्प्यूटर कीमीनि मीनिंग चाहिए तो सबसे पहले जानते हैं कि कंप्प्यूटर की मेनिम क्या है तो कंप्प्यूटर की मेनिम होती है सी ओ एंप यू टी इए आर अब इस हर एक लेटर का कोई अर्थ निकलता है मान निकलता है तो एक एक लिटर से पता करेंगे आखिर क्या होता है क्या छिपा है कंप्यूटर में तो C stands for Commonly अर्थात सम्मान्यत, O stands for Operated अर्थात चलाया है M stands for Machine यानी कल पुर्जा, कल मसीन अर्थात लागातार, U stands for Youth for अर्थात परयोकन, T stands for Time Pass यानी समय को पास करना E stands for Education अर्थात सिच्छा, and R stands for Research किसी चीज पर खोज करें यानी समान्यत चलाने वाला वह मसीन जिसका लागातार परयोक करके हम अपने Time Pass के साथ साथ सिच्छा भी प्राप्त करते हैं और किसी भी चीज की खोज भी करते हैं रिसर्च करते हैं किसी चीज के बारे में तो यह सब जिस दिवाइस के द्वारा किया जाता है उसी को computer करते हैं इसके लागे हम दूसरे ढ़ां से भी computer के मतलब उसका मान अर्थ और वह फूर्व चान सकते हैं बहुत करते हैं तो पहर्ले जानते की computer के रिल्च हेंदी क्या हाथ को computer का हिंदी होता ह् us ऑ मिब जया है क और कि कि चीज च चीज के बारे में कि किसी भी बारे मीं की फोर्म जानते हैं या कोई पहुँची ब्रमान है ऊसकी हर ग्यान हर गना कॉंप्यूटर की दुसरी फूल फॉर्म मैं वस्ट थोड़ी सी चेंज हुआ है C stands for Commonly, O stands for Operated, M stands for Machine, P stands for Particularly, U stands for Used For, ये तो पहले ही मैं जाना है E stands for Education and R stands for Research ये भी जान चुक है लेकिन यहाँ थोड़ा दिक्रेंट है T stands for Training, उसमें था कि T stands for Time Pass यहाँ T stands for Training, तो खिर से बताचा है कि C stands for Commonly, अर्थात समाने था, O stands for Operated, अर्थात चलाना और M stands for Machine, यानि कलपूर्जा, मशीन, P stands for Particularly, अर्थात लगतार, U stands for Used For, अर्थात परयोग के लिए, और T stands for Training, यानि किसी चीज की लगतार जनकारी में लगे रहना, मतलब उसको ट्रेंड होना उस्ते, E stands for Education and R stands for Research, अर्थात खुज़ा, यानि समाने था, चलाने वाला वह मसीन, जिसका लगतार परयोग करकर हम ट्रेंड होते रहते हैं, शिच्छाप्राइप करते रहते हैं, और किसी भी चीज की खोज करते रहते हैं, तो वह डिवाइस की computer कहलाता है, तो यहीं सी computer की फूल फर्म,